हेलो एवरीवन, जय हिंद एंड वेलकम। मैं शिवम कुमार आज की वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं दा को दे और दी कब बोलते हैं। जी हाँ मेरे प्यारे साथियों, बहुत बच्चों के कमेंट आते हैं कि हमको नहीं पता चल रहा है कि दा को दे और दी कब बोलते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बहुत आसान तरीके से आपको समझाने वाला हूं, तो वीडियो को आपको शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखना है। देखिए, अगर दा के बाद आने वाला शब्द किसी वॉवेल साउंड से शुरू हो तो इसे दी बोलते हैं। जी हाँ, दोबारा पढ़िए, अगर दा के बाद आने वाला शब्द किसी वॉवेल साउंड से शुरू हो तो इसे दी बोलते हैं, दा नहीं। ठीक है, देखिए हमारा पहला जो है वाक्य द एंड, जो दा के बाद वाला साउंड है यानी ई, ई जो है वो हमारा साउंड है वॉवेल का, इसलिए हमने इसे द एंड नहीं बोला, दी एंड बोला, राइट। देखिए वॉवेल साउंड्स कौन-कौन से होते हैं, पांच होते हैं, ए ई आई ओ यू। जी हाँ, यदि दा के बाद आने वाले पांचों में से कोई से आ जाएं, ए ई आई ओ यू ये आ जाएं, तो आपको वहाँ पे दा नहीं बोलना, दी बोलना है, राइट। इसे अंग्रेजी में दा या दी क्या बोलेंगे, द माउंटेन। तो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि हम इसको दी बोलें या दा बोलें। और हाँ, यदि आज की वीडियो आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।